ओम सिरीगनी सायनम दोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वालत हैं दोस्तू आज येकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार अगस्त रविवार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन में स्रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकार हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करत हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही हैं कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण सवाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके हुए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महत्पपूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कार आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यतित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यतित में और अधिक न जोज रहेगा प्रंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यतित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम हैं काफी लंबे समय से चली आ रही क इसी परिशानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तों समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उपि योग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शमक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अत्वा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तों अनेक प्रिकार की सफलता हैं आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता हैं दोस्तों अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्ववबाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिति उत्पन हो सकती हैं भैतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहोनी होनी जैसी आसंका होने का आज भैर रहेगा अपने श्वबाव पर नियंतन रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती हैं साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती हैं दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साती सात दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भेनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदुन्दी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंते कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैशी रहनी वाली है दोस्तो विवाहित जीवन में समांजस रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरण आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रगड ताएगी रोमांटिक माहुल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदसें एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बाहरी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी संभाव ना है परिवार के व्यक्ती आप से कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहें तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन्हें कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिकर करने की आवश्यक्ता नहीं हैं किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओर भी मिलन अकेले ना लें बलकि टीम वर्क बना कर काम करें इससे वेवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों वेवसाय छेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर पैणाम हासिल आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किशी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें वेवसाय के परिस्तितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुब उप्योग कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के भिलका आप उप्योग करें दोस्तो नोकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदाएक दिन रहने वाला है दोस्तो नोकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सहियम रखें विवेश्थित दिंचरिया रखने की आज स्वास्थ मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिया दोस्तो अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेत इन तीनों जहडूओं को आसपास के किशीभी मंदिर में चुपचाप रख आएं और मनीमन भगवान शुरदेव का इसमरण आप करते रहें जा दोस्तो साती सात जहडू रखते समय आपको एक बात का यह भी ध्यान रखना है कि जब भी आप जहडू रखें तब आपको को फलो की प्राप्ती होंगी जो भी आपके घर में धन संबंदित परिशानिया हैं समस्त परिशानियों कांत होगा आपके घर में धन वैबब और यसमें वरद्धी होगी जा दोस्तो आप इस उपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तो कोमेंट्स बोक्स में जैशूरदेव अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद